भूमिका। भारत का मूल निवासी द्रविड़ कुड़ुख, जिनकी एक समय भारत में तूती बोलती थी, जिनका व्यापारिक संबंध देश विदेशों में, पूर्व में ताम्रलिप्ति, पश्चिम में भदौच आदि बंदरगाहों में थी, जिनका निवास स्थान हिंदुस्तान के स्वर्ण भूमि में था, जिनका पत्थर से बने सुदृढ़ किले थे, ये विदेशियों से हार खा गए। इनका सभी पूर्व संपत्ति विजेताओं द्वारा अधिकृत कर ली गई। इनके धर्म एवं संस्कृति पर आघात पहुंचने लगी। ये विवश होकर अपने मूल स्थान छोड़ अमन चैन की जिंदगी एवं जीविका की खोज में इधर उधर भटकते रहे। अंत में चारों तरफ से जंगल पहाड़ों से घिरे दुर्गम Chotanagpur के वन प्रदेश को अपने लिए सुरक्षित समझकर इसमें बस गए। जीविका उपार्जन के लिए इन लोगों ने जंगल साफ किया, नदी नाले को बांधकर कृषि योग्य जमीन बनाई। जीवन की हर आवश्यक वस्तु खुद पैदा करते तथा अभाव की पूर्ति जंगलों से करते थे। केवल कमी थी नमक की, जो सुदूर दक्षिण के प्रदेशों से उपलब्ध होता था। अपने जमाने में यह भी बड़ा दुर्लभ था। यातायात के कोई साधन नहीं थे, रास्ते भी खतरनाक थे एवं आने जाने में महीनों दिन लगते थे। अतः आने वाले व्यक्ति की इंतजार घर परिवार के लोग बड़ी ही उत्सुकता से करते थे। इस संबंध में Oraon परिवार में एक मुहावरा अभी भी प्रचलित है। शायद यह मुहावरा उसी समय का और इसी कारण से प्रचलित हुआ ऐसा लगता है। जब किसी परिवार में किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, ऐसी स्थिति में घर के अबोध बच्चे बच्चियां मृत व्यक्ति की खोज खबर में जिद मचा देते थे। तो उन्हें सांत्वना देने के लिए कहा जाता है कि बेक खेंदा केरस केरा बेर ओसवर ओ, अर्थात नमक खरीदने गई है या फिर गया है, वो आ जाएगा। कुछ दिनों के बाद उनके दिमाग से खोज खबर करने का ख्याल उतर जाता है। विश्लेषण। इस Chotanagpur क्षेत्र में Oraon जनजाति के आने के पहले मुंडा जनजाति के लोग निवास करते थे। कई जमाने तक Oraon मुंडा दोनों जातियां घुल मिलकर स्वतंत्रता पूर्वक चैन से रहने लगे। वे खुद जमीन के मालिक थे, किसी प्रकार की मालगुजारी ना थी। इनके लिए कमाओ खाओ और आनंद मनाओ का जमाना था। इनके बीच में एक मुहावरा आज भी प्रचलित है, राज धरे न साह, जिंदगी रे चिकन परवाह का समय था। धीरे धीरे राजा जमींदारी की प्रथा शुरू हुई। इसके साथ बाहर से कई प्रकार की जातियां इस प्रदेश में बसे। अब Oraon मुंडा के आनंद में जीवन में विभिन्न प्रकार की विघ्न बाधाएं आने लगी। इनकी जमीन जायदाद अन्य जातियों द्वारा छीनी जाने लगी।
भूस्वामित्व छीन लिया गया। अब इन पर सब प्रकार से अन्याय तथा जुल्म हो चले। कितने अत्याचार के विरुद्ध जूझ पड़े, कितने बेजमीन होकर Chotanagpur छोड़कर आसाम, भूटान का शरण लिए। उत्तरोत्तर गरीबी का दल दल में फंसते गए और वर्तमान में इनका सब कुछ बिक गया। इनकी आन शान, मान सम्मान खत्म हो गया, परंतु जनजातियों के कल्याण के लिए सरकार द्वारा काफी प्रयास किए जा रहे हैं। इनके विकास की समुचित देखरेख के लिए सरकार के द्वारा Chotanagpur एवं संथाल परगना स्वशासी विकास प्राधिकार का गठन किया गया, जिन्हें अब तीन भागों उत्तरी Chotanagpur एवं दक्षिणी Chotanagpur एवं संथाल परगना स्वशासी प्राधिकार के रूप में विभाजित कर दिया गया है। जनजातीय क्षेत्रों के त्वरित विकास के लिए जनजाति उपयोजना की अलग से व्यवस्था है, क्योंकि धनराशि की कमी से जनजातियों का समुचित विकास संभव नहीं है। जनजातियों के विकास के लिए सरकार का कल्याण विभाग भी है। हालांकि दूसरे राज्यों की तरह जनजातियों की आबादी अधिक होते हुए भी Jharkhand बिहार में अलग से जनजाति विकास विभाग नहीं है। इसी कारण जनजाति कल्याण भी कल्याण विभाग के साथ संलग्न है। आदिवासी कल्याण आयुक्त के अतिरिक्त राज्य के विभिन्न जिलों में जिला कल्याण पदाधिकारियों, अनुमंडल कल्याण पदाधिकारियों तथा प्रखंड कल्याण पदाधिकारियों द्वारा अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण योजनाओं की देखरेख की जाती है। इसके अतिरिक्त जनजाति सहकारिता निगम तथा बिहार जनजातीय कल्याण शोध संस्थान और Jharkhand जनजातीय कल्याण शोध संस्थान भी इनके चहुमुखी विकास के लिए कार्यरत है। सरकार एवं विभिन्न सरकारी एजेंसियां oraon जनजाति के साथ साथ सभी जनजातियों के संपूर्ण विकास के लिए प्रयत्नशील है। परिणाम स्वरूप इन जनजातियों की स्थिति पहले से काफी सुधरी है, तथापि अभी भी काफी सुधार एवं सहयोग की आवश्यकता है।